हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट करेंगे class 10th का chapter number 8 introduction to trigonometry. सबसे पहले समझते हैं trigonometry वर्ड का मतलब क्या है। तो trigonometry तीन शब्दों से मिलकर बना है, जिसमें ट्राई, कॉन और मेट्रॉन आते हैं। ये तीनों वर्ड ग्रीक से लिए गए हैं। ट्राई का मतलब होता है तीन, गॉन मतलब होता है साइड्स और मेट्रॉन का मतलब है मेजरमेंट या उनको नापना, मेजर करना। सो trigonometry का मतलब है जब हम तीन साइड्स को, यानी तीन साइड्स किस में होती हैं, triangle में, तो triangle को जब हम मेजर करते हैं, उसकी साइड्स, उसके एंगल्स को स्टडी करते हैं, उनके बीच में क्या रिलेशन है उसको पढ़ते हैं, उसको trigonometry कहते हैं। तो trigonometry में हम इस चैप्टर में triangle के सारे मेजरमेंट्स को, उसके ratios को, उन फॉर्मूले क्या यूज़ होते हैं, कैसे आप साइड्स निकालोगे, कैसे एंगल्स निकालोगे, ये सब सीखेंगे। इसी के, अ, कंटिन्यूएशन में आपका चैप्टर है chapter number 9 which is application to trigonometry, जिसमें ये सारे कॉन्सेप्ट्स को कहाँ अप्लाई किया जाता है, कैसे यूज़ किया जाता है, वो हम सीखेंगे। तो दोनों ही चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट हैं और बहुत मज़ेदार हैं। आपको बस क्या करना है, आपको प्रैक्टिस करनी है, ध्यान से सुनना है, थोड़ा सा फोकस करना है बेसिक चीज़ें सीखने में। बेसिक आ जाएंगे तो आपको मज़ा अपने आप आने लगेगा questions को सॉल्व करने में। अब देखो, आपको trigonometry में एक चीज़ ध्यान रखनी है, यानी जब भी आप ट्रिग्नोमेट्रिक कॉन्सेप्ट्स को यूज़ कर रहे होगे, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होगे, तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि trigonometry हमेशा राइट एंगल triangle में ही अप्लाई की जाती है। यानी कि triangle में एक एंगल 90 डिग्री होना ज़रूरी है, तभी आप ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूलेज अप्लाई करोगे। अगर 90 डिग्री नहीं है कोई एंगल तो उसमें trigo अप्लाई नहीं होती है। ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। और अब हम आगे बढ़ते हैं। तो मैं अच्छे से समझाने के लिए आपको एक एग्जांपल देती हूँ। एक triangle है ए बी सी, जिसमें बी जो है वो एक राइट एंगल है। ठीक है, तो अब आपको क्या पता होना चाहिए सबसे पहले कि हाइपोटेन्यूज, बेस और परपेंडिकुलर क्या होता है। तो ध्यान रखना है आपको, जिस बेस पर यानी जिस आधार पर एक triangle टिका हुआ है उसको हम कहते हैं बेस। ठीक है, इस बेस के ऊपर जो 90 डिग्री लाइन जा रही है सीधी, उसको हम कहते हैं परपेंडिकुलर। और इन बेस और परपेंडिकुलर के सामने वाले जो स्लांट लाइन होती है, जो सबसे लंबी लाइन होती है, इसको हम कहते हैं हाइपोटेन्यूज। ठीक है, सो बेस इज द आधार जिस पे triangle, अ, खड़ा हुआ है, उसके, उसके ऊपर जो परपेंडिकुलर लाइन है वो परपेंडिकुलर हुआ, और बेस और परपेंडिकुलर यानी 90 डिग्री एंगल के सामने वाला जो साइड होता है, ये लॉन्गेस्ट साइड होता है, इसको हाइपोटेन्यूज कहते हैं। अब ध्यान से सुनना, अगर मैं इसी triangle को थोड़ा सा टिल्ट कर देती हूँ इस तरह से, तो इस केस में ये triangle वही है ए बी सी, लेकिन यहाँ पे ये जो है, अब ये triangle इस बेस पे खड़ा हुआ है और ये परपेंडिकुलर हो गया, तो ये बन गया है आपका बेस और ये बन गया है परपेंडिकुलर। हाइपोटेन्यूज तो सेम रहेगी, बेस और परपेंडिकुलर इंटरचेंज हो सकते हैं।
तो अब आपको यहाँ किस बात का ध्यान रखना है, जब भी आप trigonometry से रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करोगे आपको ध्यान देना है कि आप किस एंगल के रेफरेंस में बात कर रहे हो। तो इस एंगल ऑफ रेफरेंस के के कॉन्सेप्ट को मैं अभी समझाती हूँ। देखो ध्यान से, ये एक triangle है ए बी सी, इसमें अगर मैं बात कर रही हूँ कि मेरा एंगल ऑफ रेफरेंस यहाँ है, यानी कि मैं इस साइड से इस triangle को देख रही हूँ, ठीक है। एंगल ऑफ रेफरेंस मेरा सी है, ये वाला एंगल। तो हमेशा याद रखना, ये जो इसके सामने वाली जो साइड है वो होगी आपकी परपेंडिकुलर, ठीक है। एंगल ऑफ रेफरेंस हम इसको बोलेंगे जहाँ से हम देख रहे हैं। मान लो हम यहाँ पे खड़े हैं, ठीक है, और एंगल सी से हम देख रहे हैं, तो इसके सामने वाला जो होगा साइड वो होगी परपेंडिकुलर। इसके एडजेसेंट यानी बिल्कुल जुड़ी हुई जो एंगल से जुड़ी हुई होगी वो होगी बेस, और आपको हाइपोटेन्यूज तो आराम से दिख ही जाएगी। हाइपोटेन्यूज जो है इन दोनों के बीच में 90 डिग्री के बिल्कुल सामने वाली साइड और सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है। अब मान लो हमारा जो एंगल ऑफ रेफरेंस है वो चेंज हो गया और वो हो गया है ए, ये वही triangle है ए बी सी। अब मैं यहाँ से देख रही हूँ, ठीक है, तो ये वाला जो एंगल है इसके सामने वाली साइड जो होगी वो होगी परपेंडिकुलर, और ये बन जाएगा अब बेस, और ये हाइपोटेन्यूज सेम रहेगी। I hope ये आपको समझ में आया होगा कि आपको कैसे एंगल ऑफ रेफरेंस के हिसाब से बेस और परपेंडिकुलर को देखना है। अब आते हैं हम सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे, जो है Trigonometric ratios, यानी कि इसी triangle में हम कैसे ratios को स्टडी करते हैं। तो देखना है, बहुत ध्यान से देखना है इसको। ये नहीं समझ आया तो चैप्टर शायद ना ही समझ आए। तो यहाँ पे हम लेते हैं एंगल, triangle ए बी सी, जिसमें राइट एंगल है बी पे, ठीक है। तो इसमें हम क्या स्टडी करेंगे कि हम हमें कोई एंगल दिया हुआ है तो हम दो साइड्स का रेशियो कैसे निकालेंगे, या रेशियो दिया हुआ है तो एंगल कैसे निकालेंगे। तो इसके लिए अब हम सीखेंगे Trigonometric ratios के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये समझ नहीं आया तो ये चैप्टर ही समझ नहीं आएगा आपको। तो बहुत ध्यान से सुनना, Trigonometric ratios क्या है और किस काम आते हैं। तो हमने यहाँ पे लिया एक triangle ए बी सी, जिसमें बी है राइट एंगल। तो हमें Trigonometric ratio से क्या पता चलता है, अगर हमें कोई एंगल दिया हुआ है तो हम उससे साइड निकाल सकते हैं या साइड का रेशियो निकाल सकते हैं। साइड का रेशियो दिया हुआ है तो हम एंगल फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे करते हैं, तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स हैं, sine, cosine, tangent, cosecant, secant और कोटेन कोटेंजेंट। अभी आपको इसको डेप्थ में नहीं पढ़ना है, वो आप फर्दर आगे कभी स्टडी करोगे तो आपको समझ आएगा। तो अभी आपको इतना ही समझना है कि sine, cosine, tangent, cosecant, secant और कोटेंजेंट को हमने शॉर्ट में sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट बोला है।
ठीक है, और इसकी मदद से हम एंगल्स और ratios को स्टडी करते हैं, राइट। तो साइन जो है, कॉस जो है, टैन, कॉसेक, सेक, कॉट, ये है क्या, ये ratios कैसे हेल्प करेगा हमें निकालने में, तो अब ध्यान से सुनना। ये एक मूल मंत्र है जो बहुत टाइम से यूज़ हो रहा है। ये ratios को याद करने का एक तरीका है। हमने यहाँ पे कुछ एब्रीवेशंस बनाई हुई हैं। ये एब्रीवेशन है पंडित बद्री प्रसाद, हर हर भोले, सोना चांदी तोले, और कॉसेक सेक कॉट आपको याद रखना है। इसकी मुझे कोई एब्रीवेशन समझ में नहीं आई है, तो आपको यहाँ सी एस सी याद रखना है, ठीक है। तो पंडित बद्री प्रसाद, हर हर भोले, सोना चांदी तोले, और सी दोनों साइड्स में और एस सेंटर में, ये भी आपको याद रखना है। आगे मैं बताऊंगी क्या है। तो देखो ध्यान से देखना, ये जो लास्ट के जो छः एब्रीवेशंस हैं, इसको ये है साइन, ये है आपका कॉस, ये है टैन, ये है कॉसेक, ये है सेक और ये है कॉट। तो साइन कॉस टैन, सोना चांदी तोले, कॉसेक सेक कॉट, इसका आप खुद से एब्रीवेशन बना लेना। अब ध्यान से देखो ये है क्या। अगर मुझे साइन की वैल्यू निकालनी है, साइन की वैल्यू निकालनी है, तो साइन क्या होगा, इसी के जस्ट ऊपर देखो आपको लिखा है पी और उसके नीचे है एच, तो आप इसको ऐसे डिवीजन का साइन डाल लो, ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। तो साइन की वैल्यू आएगी परपेंडिकुलर अपॉन हाइट, तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइट, ये आपका एक फॉर्मूला, ठीक है। ऐसे ही कॉस की वैल्यू, कॉस देखो ये रहा, कॉस के ऊपर क्या है, बेस अपॉन में height, B stands for base और ये हाइट, हाइपोटेन्यूज, तो ये हो गया आपका base B upon H, base upon hypotenuse. ऐसे ही आपको टैन का फॉर्मूला अगर पूछा जाए तो टैन क्या है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। यहाँ पे P जो है परपेंडिकुलर है, B base है और H hypotenuse है, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अब मैंने ये आपको क्यों बताया है कॉसेक सेक कॉट, तो कॉसेक जो है वो साइन का उल्टा होता है, इसी के ऊपर जो लिखा है साइन का, ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट हैं, उल्टे हैं या रेसिप्रोकल बोल लो। तो साइन का उल्टा कर दोगे तो कॉसेक की वैल्यू आ जाएगी। तो यहीं पे अगर मैं कॉसेक की वैल्यू आपको लिख कर बताऊं, कॉसेक का मतलब है इसको उल्टा कर दो, हाइपोटेन्यूज ऊपर परपेंडिकुलर नीचे, तो एच अपॉन पी, ठीक है। ऐसे ही अगर आपको यहाँ पे सेक की वैल्यू निकालनी है, सेक, तो सेक के ऊपर देखो कॉस है, तो कॉस को उल्टा कर दो, कॉस होता है बी अपॉन एच, तो ये हो जाएगा एच अपॉन बी, राइट। ऐसे ही टैन का उल्टा होता है कॉट, तो कॉट निकालने के लिए आप क्या करोगे, ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस है तो ये हो जाएगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर, ठीक है। अब इसको हम कैसे अप्लाई करेंगे वो सुनो, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान से देखना, मान लेते हैं कि एक triangle है, A B and C. तो अभी मैंने आपको बताया एंगल ऑफ रेफरेंस के बारे में, तो वो आपको बहुत ज़्यादा ही ध्यान रखना है। मान लेते हैं इस triangle में एंगल ऑफ रेफरेंस है सी, ठीक है। फर्स्ट केस में आपको बता रही हूँ एंगल ऑफ रेफरेंस जो है वो आपका सी है, राइट। तो मुझे निकालना है इस साइन सी की वैल्यू। जो एंगल ऑफ रेफरेंस होता है वो हम इस रेशो के साथ लिखते हैं। तो साइन सी की वैल्यू निकालनी है क्योंकि एंगल ऑफ रेफरेंस पे डिपेंड करेगा कि आपका परपेंडिकुलर क्या बनेगा और बेस क्या बनेगा, ठीक है। तो अगर सी रेफरेंस है तो परपेंडिकुलर क्या होगा, ध्यान से देखो, मैंने आपको बताया था जिसके रेफरेंस में आप निकाल रहे हो, जो एंगल ऑफ रेफरेंस है उसके बिल्कुल सामने वाला होता है परपेंडिकुलर, और जो उसके साथ है बिल्कुल एडजेसेंट 90 डिग्री के साथ, 90 डिग्री वाला वो हो जाता है बेस, और हाइपोटेन्यूज आपकी लॉन्गेस्ट साइड और स्लांट साइड, ठीक है। तो साइन सी देखो क्या होगा, साइन क्या होता है, यहाँ पे अभी हमने पढ़ा पी अपॉन एच, या मैं यहाँ पे फिर से लिख लेती हूँ, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले सोना चांदी तोले, राइट। ये आपको बार बार रिपीट करना याद हो जाएगा, कुछ ही बहुत बहुत ईजी है। तो साइन की वैल्यू है पी अपॉन एच, तो परपेंडिकुलर अपॉन एच, परपेंडिकुलर क्या है इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि एंगल ऑफ रेफरेंस कहीं आप ये वाला परपेंडिकुलर ना ले लो क्योंकि ये दोनों इंटरचेंज हो सकते हैं, राइट। तो परपेंडिकुलर हो गया A B, A B upon, और आपका एच यानी हाइपोटेन्यूज क्या है ए सी, तो ए सी, तो A B upon A C जो है आपको साइन सी की वैल्यू दे देगा, राइट। ऐसे ही आपको अगर कॉस सी की वैल्यू निकालनी है, अब सी एंगल ऑफ रेफरेंस है सी, इससे पता चल रहा है एंगल ऑफ रेफरेंस सी है, कॉस सी की वैल्यू क्या होगी, सी देखो क्या होता है बी अपॉन एच, तो बेस अपॉन हाइट, बेस यहाँ पे क्या है देखो, बेस है बी सी, इस हाइपोटेन्यूज यहाँ पे क्या होगी ए सी, तो ए सी, कॉस सी की वैल्यू आप B C upon A C यानी इसकी वैल्यू अगर दी होगी और इसकी वैल्यू दी होगी तो कॉस सी एंगल की वैल्यू आपको मिल जाएगी। ऐसे ही आप टैन की निकाल सकते हो, कॉसेक की निकाल सकते हो। कॉस होता है हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर, तो कॉसेक सी की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है तो हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर कर दूंगी, हाइपोटेन्यूज है ए सी और परपेंडिकुलर आपका ए बी, ठीक है। तो I hope ये आपको क्लियर है। अब देखते हैं अगर एंगल ऑफ रेफरेंस जो है वो चेंज हो जाता है। चेंज का मतलब है कि मान लेते हैं ये triangle है ए बी एंड सी, अब इसमें जो एंगल ऑफ रेफरेंस है वो हो गया आपका ये ए, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है वो ध्यान से देखना। अब आपसे पूछा जाता है साइन ए की वैल्यू बताओ, तो फिर से मैं साइड में फिर से लिखूंगी पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले सोना चांदी तोले। तो साइन ए की वैल्यू निकालनी है, साइन का फॉर्मूला है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो अब ध्यान से देखो ए एंगल है यहाँ पे, तो सबसे पहले इसके सामने वाला क्या हो जाएगा आपका परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर 90 डिग्री ये रहा, तो परपेंडिकुलर के जस्ट साथ वाला हो जाएगा बेस, और जो लॉन्गेस्ट साइड है वो हो जाएगी हाइपोटेन्यूज। जब आप ये तीनों पहचान लोगे चीज़ें तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। साइन ए यानी एंगल ऑफ रेफरेंस ए है तो परपेंडिकुलर हो गया ये, तो पी की वैल्यू आप यहाँ डालोगे B C upon hypotenuse is A C, ये आ गया ए सी, तो साइन ए हो गया B C upon A C. ऐसी अगर मुझे निकालना है मान लो कॉस ए की वैल्यू, तो कॉस ए की वैल्यू होती है base upon height, B upon H. तो बेस क्या है यहाँ पे, बेस देखो ये रहा ए बी। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है जानना कि बेस और परपेंडिकुलर को कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो ए बी आपका बेस है और नीचे क्या आना चाहिए, हाइपोटेन्यूज, तो ए सी आपकी हाइपोटेन्यूज है। I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। अब आपको क्या निकालना है, लेट्स से लास्ट एक और बार देख लेते हैं। टैन की वैल्यू निकालनी है, टैन ए निकालना है। तो टैन की वैल्यू क्या होती है, perpendicular upon base, P upon B. तो परपेंडिकुलर क्या है यहाँ पे, परपेंडिकुलर ये रहा बी सी, बी सी, और बेस कितना है, बेस है आपका ये वाला ए बी, ठीक है। अगर बेस और परपेंडिकुलर में कंफ्यूजन होगी तो आप गलत कर सकते हो, इसीलिए बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखना और कॉन्सेप्ट को क्लियर रखना। I hope इतना आपको समझ में आया होगा। इससे आगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे।